तेल बेचने वाली कंपनियाँ हैं, जो सरकारी कंपनियाँ हैं, जिसको पब्लिक सेक्टर कंपनीज कहते हैं, उनका जो घाटा है वो इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि उस घाटे की भरपाई करना मुश्किल हो जाता है। उसमें दो तरीके हैं, या तो सरकार जो कर इकट्ठा करती है और वो भी जनता से इकट्ठा करती है, या तो सरकार फिर उन तेल बेचने वाली कंपनियों को सब्सिडी दे, या फिर थोड़ा सा भार आ, सभी लोगों के ऊपर बराबर से डाला जाए, जिससे कि जो देश की अर्थव्यवस्था है उस देश की अर्थव्यवस्था के ऊपर असर ना पड़े। तो हम इस बात को स्वीकार करते हैं और बहुत संवेदनशीलता से स्वीकार करते हैं, और कोई भी सरकार ऐसा फैसला खुशी से नहीं करती है। आ, विपक्षी पार्टियों से भी अनुरोध करना चाहता हूं कि जो एक व्यापक परिप्रेक्ष्य है, जिस परिप्रेक्ष्य में भारत की अर्थव्यवस्था काम कर रही है, उसको समझने की कोशिश करनी चाहिए और हस हर चीज पे सस्ती लोकप्रियता के लिए सियासत और राजनीति नहीं करनी चाहिए।